तेईस को लेकर हम बात करने वाले हैं। 2023 तो बेसिकली जा चुका है, बट SRK की लाइफ के लिए तो भाई 2023 स्पेशल याद रहेगा, क्योंकि 2023 के अंदर बहुत बड़ा रिकॉर्ड लिखा गया है। जी हाँ दोस्तों, जब लिखा गया जब बॉलीवुड काफ़ी खतरा महसूस कर रहा था, तमाम जो बॉलीवुड की फिल्में थी भाई वो नहीं चल रही थी। ऐसे समय के अंदर Shahrukh Khan अपनी फिल्म Pathan लेके आते हैं। काफ़ी कंट्रोवर्शियल टाइम होता है, बट उन सब के बावजूद भी ये फिल्म आती है और भाई इस फिल्म ने कमाई के सारे रिकॉर्ड धुआं धुआं कर दिए। और दोस्तों ये फिल्म हिंदी पहली हिंदी फिल्म बन गई थी जिसने सबसे ज़्यादा इंडिया के अंदर कलेक्शन किया था और भाई ओवरसीज़ के अंदर इस फिल्म ने तबाही मचा कर रख दी थी। इस फिल्म ने भाई 500 करोड़ इंडिया के अंदर और उतने ही करोड़ ओवरसीज़ के अंदर और एक हज़ार पचास पचास करोड़ का भाई कारोबार किया था। तो दोस्तों उसके बाद उनकी फिल्म आपको पता है Jawan, जी हाँ दोस्तों Jawan भी आई थी और Jawan ने तो भाई उससे भी भयंकर रिकॉर्ड कर कर रख दिया था। जी हाँ दोस्तों, इंडिया के अंदर हम तो बात करें इस फिल्म ने कितना कलेक्शन किया, तो भाई इंडिया के अंदर इस फिल्म ने 643 करोड़ ऑल लैंग्वेजेस को लगाकर जो कलेक्शन किया था, भाई ये एक अपने आप में रिकॉर्ड है। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की ऐसी फिल्म जिसने सबसे ज़्यादा कलेक्शन किया है तो भाई यही फिल्म है, 643 करोड़ ऑल लैंग्वेजेस को लगाकर और भाई ओवरसीज़ के अंदर 1150 करोड़। तो भाई काबिल तारीफ है जो काम, जो रिकॉर्ड SRK ने बनाया, Shahrukh Khan ने बनाया, भाई कमाल कर दिया। और बॉलीवुड के ऐसी वापसी करके दिखाई दोस्तों, आज तक किसी स्टार की वापसी नहीं हुई जो वापसी भाई Shahrukh Khan साहब ने करके दिखाई है। तो दो, दो फिल्में लेके आते हैं, दोनों ही एक हज़ार करोड़, एक हज़ार करोड़, भाई कमाल कर दिया। इसे कहते हैं स्लिम सुपरस्टार। और भाई तीसरी फिल्म Dunki जो कि एक अलग जॉनर की फिल्म है भाई, वो भी सुपरहिट, वो भी सुपरहिट, वो बेशक एक्शन फिल्म नहीं है बट भाई वो भी सुपरहिट है। और Dunki ने भी भाई मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ साढ़े चार सौ करोड़ का कलेक्शन कर चुकी है। जी हाँ दोस्तों, साढ़े चार सौ करोड़ का कलेक्शन कर चुकी है और वो अभी थिएटर में जा रही है और 25 जनवरी तक ये फिल्म चलेगी, क्योंकि जब तक जब तक फाइटर नहीं आते तो आप मान सकते हैं भाई जब तक ये फिल्म 500 करोड़, जी हाँ दोस्तों 500 करोड़ टोटल कलेक्शन कर लेगी तो एक साल के अंदर तीन फिल्में आई और तीनों ही फिल्मों ने करोड़ों रुपए का, करोड़ों रुपए का कारोबार दोस्त बेसिकली क्या है। 8 करोड़ फैंस, जी हाँ दोस्तों बहुत बड़ी बात है, 8 करोड़ फैंस को थिएटर के अंदर खींच के लाने का जो रिकॉर्ड है भाई ये सिर्फ और सिर्फ Shahrukh Khan ने बनाया कि 8 करोड़ फैंस को वो अपनी फिल्म को लेकर जो है अपनी फिल्म को, अपनी फिल्म को दिखाने के लिए इतनी ऑडियंस को थिएटर में पहुंचाने का काम भाई SRK ने किया था। जब थिएटर बंद थे, एक भी ऑडियंस देखने नहीं आते, तब SRK फिल्में लेके आए और जो बॉक्स ऑफिस है भाई इस बॉक्स ऑफिस को जिंदा कर दिया, थिएटर को जिंदा कर दिया और सिंगल स्क्रीन जहां पर ऑडियंस नहीं आ रही थी वहां भी वहाँ भी ऑडियंस पहुंची और जो थिएटर बंद हो चुके थे भाई वहाँ भी ऑडियंस पहुंची। इसे कहते हैं असली सुपरस्टार, रियल सुपरस्टार। तो भाई कमाल कमाल कर कर रख दिया है। और दोस्तों ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी स्टार की 3 फिल्में आई और किसी स्टार ने एक साल के अंदर आप मान सकते हैं 2800 करोड़, जी हाँ दोस्तों 2800 करोड़ का कलेक्शन कर कर एक रिकॉर्ड बना दिया हो तो 2023 कभी नहीं भूलने वाला साल होगा। ये SRK के लाइफ का नहीं दोस्तों, बॉलीवुड के लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बॉलीवुड जब संघर्ष कर रहा था उसकी मूवीज़ नहीं चल रही थी, ऐसे समय के अंदर ये आया। तो दोस्तों अगर हम ये कह दें कि Shahrukh Khan के फिल्मी करियर में नोट दोस्तों ये, ये बॉलीवुड के लिए भी एक बहुत बड़ी ऑक्सीजन के रूप में आया है कि जब फिल्में नहीं चल रही थी और लोग ये कहते कि बॉलीवुड तो समाप्त होगा, ऐसे समय के अंदर अपनी हसली पावर यहाँ पर SRK ने दिखा दी है और बॉलीवुड को भाई जिंदा कर दिया। बाकी आप क्या सोचते हैं, अपनी राय से अवगत कराएं। इसी कारण 2023 का Box Office Award है, जी हाँ दोस्तों, बॉक्स ऑफिस का अवार्ड है वो शाहरुख भाई को दिया जा रहा है। क्या आप सेटिस्फाई नहीं है? जल्दी लिखिए कमेंट बॉक्स में।